बिस दो मिनिट वो ओफिस के एक इमेल करनी है, तभी ससुर्जी आ जाते हैं मैंना कहता था, जिस दिन ये फीमेल इमेल करने लगेगी, घर नहीं चलने वाला तभी सास हाथ में नाश्टे की प्लेट ले आती है येलो, सभी उपमा खाओ गर्मा गर्म स्वादिश्ट उपमा देख कर वा माजी, दो मिनिट में ये कमाल, क्या बात है? वो आता है न, रेडी टू इट वाला पैकेट, वही मनाया है स्वाद बता बहु कैसा है? कल तक जो बीवी पती के नाम से ही कापती थी बहु के आजाने के बाद कैसे उड़ रही है? ये देख कर से सुजी को आ जाता है, गुसा हाँ, हाँ, पैसे तो पेड़ पर रुखते है न या तेरा बाब दे जा रहा है, जो बैठे-बैठे पैसे खर्च कर रही है में चली जाती है, क्या पापा, क्या ज़रूती मा से ऐसे बात करने की, सुबर से कुछ नहीं खाया है, अब जब खाना आया तो रुला दिया आपने, चली देखते हैं मा कहां गई? मेरी जूती भी ना जाये उस पागल औरत को देखने, अरे क्या गलत का आमन, बस यही ना कि भई पैसे बचाओ, अरे कमाने बाहर निकले ना, तब पता चले कि कैसे हड़ी गल जाती है बात तो सही कह रहे हैं पिता जी, मा को तो बस पैसे उड़ाना आता है अरे पर माने तो सब के लिए नाश्टा ही बनाया था ना, कौन सा खुद के लिए गहने खरीदे थी? खेर, बहु समझ जाती है कि सारा मामला कमाई का ही है, क्योंकि सास कुछ करती नहीं, कुछ कमाती नहीं, तो ससूर जी उन पर हावी रहते हैं, फर क्या था? अप्थी बारी बहु की माजी, दर्वासा खोलिए, देखे मैं उपमा लेकर आई हूँ, गर्मा गर्म खालेते हैं सास कमरा खोल देती है, सामने खड़ी होती है बहु, हाथ में उपमा की प्लेट लेकर बहु सास की सूजी आग देखकर समझ जाती है कि मामला गर्पर है, वो बात पलटते हुए कहती है माजी, वो आपकी काली साड़ी पर काला ब्लाउज है ना, वो प्लीज मुझे दीजी, मुझे कलना काली साड़ी पहनी लेकिन कोई ब्लाउज ही नहीं है सास बहु की बात में अपना अगाम भूल जाती है हाँ, हाँ, बहु क्यों नहीं, वो तो मैंने अपने हाथों से डिजाइन किया था, चल अभी निकाल कर देती हूं तुझे सास बहु को ब्लाउज निकाल कर देती है, फिर अगले रोज माजी, आज तो अफिस पे कमाली हो गया, पता है क्या, सारी सहलियों ने घेर लिया पूश रही थी, ब्लाउज कहां से खरीदा, मैंने भी बोल दिया, मेरी सास ते सिला है, वो भी खुद डिजाइन कर गे ये तो वही बात हो गई, कि जोला चाप डॉक्टर की दवाई काम कर गई, अरे बहु ये तो बस ऐसो ही बना दिया था लेकिन माजी आपको पता है, ये देखिए, दो लोगों ने तो मुझे कपड़ा भी दे दिया और ना भी, सेम टू सेम डिजाइन का ब्लाउज बना दो, और बदले में ये दो हजार रुपै हाथ में दो हजार देख कर सास की तो आँखे फटी की फटी रह जाती है अरे बहु, ये तो कमाल ही कर दिया, ये काम तो मैं कल देरे ओफिस जाने से पहले ही खत्म कर दूँगी सच्ची माजी, कैसे, इतनी जल्दी अरे बहु, वो बस नाप है न, उसी क्या कार का काट काट कर डिजाइन ही तो देना है, ये तो मेरे बाए हाथ का खेल है अगले रोज बहु आफिस जाती है, और फिर शाम को दो बलाउज ले आती है अरे बहु, क्या बात है, लेकिन इसकी डिजाइन बहु, फोन में सास को डिजाइन दिखाती है आरे ये तो बच्चों वाला डिजाइन है, रुक, अभी थोड़ी देर में ही दे देती हूँ सास बहु को कपड़े सिल कर देती और बहु सास को रुपए, फिर एक रोज बहु को सास की बात में दम लगता है, और वो कुछ सोचती हुई निकल जाती है वो कमरे में बैठी होती है कि उसकी ससुर की जोर-जोर से चिलाने की आवाज आती है फिर फिजल खर्ची, अरे तुम्हारे जैसी बेकार, नाकाम करज करने वाली औरत कब पैसे की किमत समझेगी क्या जरूरती ये मशीन खरिदने की अरे वो मैंने EMI में ली है, आपको पता है ना कपड़े सिलने का कितना शाक है मुझे हाँ तो क्या दरजी बनोगी, लोगों को पकड़ पकड़ कर नाप लोगी, अरे कुछ तो शरम करो तब ही बहु आ जाती है, उसके हाथ में चाबी होती है माजी, ये चाबी, मैंने चुराए में आपके लिए बुटिक खुला है पैसा लोन से लिया है, तो काम करके आप चुका देना और हाँ माजी, कल उधगाटन है, तो ग्यारा बजी दुकान में पहुँच जाना पूजा में आपको ही बैटना है ये सुनकर ससुर जी आग बुबला हो जाते हैं कही नहीं जाएगी ये, इस घर की औरते बाहर नहीं निकलती तू तो इंजीनियर है, इसलिए तुझे इजाज़त दे दी लेकिन ये तेरी सास, चार अक्षन नहीं आते इसको अरे रहने दे, क्यों पैसे बरबाद करवा रही है सास को डांटने की आदत ससुर जी को जो लग चुकी थी सास बहु क्या और देखती है, तो माजी, कल वक्त से तयार है ना ससुर जी, आप ही तो माजी को कहते थे ना, उन्हें पैसे की कदर नहीं है तो अब वो खुदी कमाने जा रही है ससुर की रजामंदी ना होने की बाद भी सास काम करती है लेगिन ससुर भी ससुर होता है एक रोज सास देर से घर आती है कहां घुम रही थी? यह कोई वक्त है घर आने का? घर का ठेका क्या आप मर्द लेंगे? अब लगोगे रसोई में? क्योंकि तुम्हारी बहुरानी भी नहीं आई अभी तक पापा, आज बाहर से ही मंगवा लेते हैं आज बहुत ज्यादा काम था किसी की शादी का पूरा कपड़ा सिलना था कल उन लोगों की ट्रेन थी खुद बैठ कर काम करवा कर गये हैं बहु, ये पैसे हैं आज के गल्ले के जरा संभाल ले ससूर देख रहा होता है कि कैसे कल तक जिस औरत को वो बुरा भला कहकर डरा कर रखता था वो आज उससे ज्यादा कमा रही है ससूर अब रोज कोई न कोई ऐसा काम करता जिससे सास का काम बंद हो जाया फिर एक दिन ये बगवान, दस बज गया बुटिक खुलने का वक्त हो गया है लेकिन ये मेरी साड़ी इस पर ये क्या गिर गया पता नहीं किसने क्या ढाल दिया सास दुबारा अलमारी से दूसरी साड़ी निकालती है फिर उसे प्रेस करती है और किसी तरह बुटिक पहुँचती है जहां पहले से ही कस्टमर खड़े होते हैं अरे क्या हो गया लगता है काम चल गया तो मैडम के भाव बढ़ गया सास को कस्टमर की बात बुरी लगती है लेकिन क्या करती वो जल्दी से सभी को सारा सामान दे कर विदा करती है सारा दिन काम करती है वो निकल ही रही थी कि एक कस्टमर आती है जी वो मेरी सारी है न शादी की उसका लहंगा बनवाना है हाँ हाँ क्यो नहीं बनवा लो शादी की सारी के साथ इमोशन्स जुड़े होते हैं बिल्कु सही बोला आपने परसु मेरी शादी की सालगिरा है तुझ जरा बना देना अरे नई नहीं इतनी जल्दी का हाँ तयार होता है शादी का लहंगा कम से कम चार दिन तो देखिए आप दो दिनों में जितना कमाती है न वो मैं आपको एक दिन में दे दूँगी बस मेरी शादी की साड़ी का लहंगा बना दीजिए सास को भी अब पैसे की लालज आ जाती है वो सोचती है कि वैसे भी कोई अरजन्ट काम नहीं है तो वो मैंनेज कर लेगी ठीक है नाप देदीजिये औरत नाप देकर वहां से चली जाती है सास सोचती है कि घर जाकर रात में काम करेगी ये सोचकर वो उस औरत की शादी की साड़ी घर ले आती है वाँ, अब काम घर पर भी ले आ रही हो हाँ, लेकिन घबराई है नहीं, घर के काम में कोई असर नहीं होगा सास घर का काम करती है बहु के साथ खाना बनाती है खिलाती है और फिर क्या बाते सास मा बड़ी जल्दी जल्दी काम कर रही है आज सास बहु को सारी बात बताती है क्यों मा जी इतनी भी क्या मैनद करना अब बात सिर्फ पैसे की नहीं है बल्कि उस बेचारी औरत की इमोशन्स की भी थी ये उसकी शादी की साड़ी है ना ससूर पास खड़ा सब सुन रहा था अब देखो बहुत काम करने का शौक है ना कैसे भरे बाजार तुम्हारी दुकान खुद तुम बंद करोगी जब सास पूरी रात काम करके सुबह लेटती है मौका देखकर ससूर कैंची से साड़ी को काट देता है अगली सुबह चलो, कल आधा लेंगा सिला था आज पूरा करके शाम को ही उसे उसका लेंगा सौब दूगी लेकिन ये क्या, सास जैसे ही लेंगा उठाती है कर हस रहा था बहुत देख लेती है और ससूर की पास जाती है पिता जी, आप से ऐसी छोटी हरकत की उमिद नहीं थी आप खुदी दुकान बंद करेगी ससूर वहां से चला जाता है सास भी वहां जाती है वह समझ जाती है कि उसके पती नहीं साड़ी पर कैंची चलाई है लेकिन फिर शाम को जी, वो मेरा लेंगा तेयार हो गया? हाँ जी, मैं तो कहती हूँ कि आप एक बार लेंगा पहन कर भी देख ले औरत लेंगा पहन कर आती है और खुब खुश हो जाती है रही है लेंगा